हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र साइंस का डिस्कशन है और हम लोग फिजिक्स को DISCUSS करें। फिजिक्स में हमारा टॉपिक चल रहा है कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी। इसमें जो प्रश्न बचे हुए हैं पहले इनको कवर करेंगे। इससे पहले वाले सेशन में 231 प्रश्न तक हम लोगों ने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था। आज का जो सेशन है प्रश्न संख्या 232 से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो 232 नंबर प्रश्न में पूछा गया कि कंप्यूटर में जहां एसेसरीज जुड़ती है उसको क्या कहते हैं। कंप्यूटर में जहां एसेसरीज जुड़ती है उसे कहते हैं पोर्ट। पोर्ट क्या होता है? पोर्ट एक कंप्यूटर, पोर्ट जो होता है किसी कंप्यूटर या अन्य कंप्यूटर या परिधीय उपकरण के बीच एक अंतरफलक के रूप में कार्य करता है। कंप्यूटर के अन्य हिस्से जैसे मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड और अन्य उपकरण पोर्ट के माध्यम से मुख्य कंप्यूटर से जुड़ते हैं और ये पोर्ट जो होते हैं सामान्यतः मदरबोर्ड में उपलब्ध होते हैं। 233 है, कंप्यूटर में पासवर्ड किसकी सुरक्षा करता है? कंप्यूटर में या आ, कह सकते हैं कि फोन में आप जब पासवर्ड डालते हैं तो ये पासवर्ड आपकी कौन सी मतलब कि भाग को सुरक्षित रखता है? तो इसका सही जवाब है तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से पासवर्ड जो है, कंप्यूटर में जो पासवर्ड होता है ये सुरक्षित रखता है। पासवर्ड एक गुप्त शब्द या संकेताक्षरों की लड़ी है जिसका प्रयोग किसी संसाधन तक पहुंचने के लिए या पहचान साबित करने के लिए बतौर प्रमाणीकरण किया जाता है। यह कंप्यूटर प्रणाली से अनधिकृत अभिगमन से सुरक्षा प्रदान करता है। 234 सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली जिसे उपयोगकर्ता के ईमेल का पता ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त करते हैं वह है। सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली जिसे उपयोगकर्ता के ईमेल का पता ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त करते हैं वह है आपका फिंगर। क्या है? फिंगर। उपयोगकर्ता के ईमेल का पता ज्ञात करने के लिए फिंगर प्रोटोकॉल का प्रयोग करते हैं। 235 भारत में पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर पदबंध किसके प्रसंग में प्रयुक्त किया जाता है? पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर पदबंध किसके प्रसंग में प्रयुक्त किया जाता है? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है डिजिटल सुरक्षा आधारभूत संरचना। इसके बारे में अगर बात करें तो पब्लिक की जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, प्रक्रियाओं, तकनीकों तथा नीतियों का एक समूह होता है जो पब्लिक की इंस्क्रिप्शन तथा डिजिटल सर्टिफिकेट प्रदान करता है। इसे डिजिटल सुरक्षा और संरचना के संदर्भ में प्रयोग किया जाता है। पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर के द्वारा यूजर अपने डाटा को इनक्रिप्ट तथा हस्ताक्षरित कर सकते हैं, जिससे एक सुरक्षित वातावरण बनता है और उपयोगकर्ता अपने डेटा को इंटरनेट में सुरक्षित तरीके से ट्रांसफर कर सकते हैं। और धन धन भेजना आना, धन भेजना, मनी सेंड करना, ऑनलाइन जो है शॉपिंग करना तथा संचार का आदान प्रदान सुरक्षित ढंग से जो है कर सकते हैं। 236 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे तीन कथन दिए गए, इनमें से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। पहला है, एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख जो इसे जारी करने वाले प्रमाण या प्रमाणन अधिकारी की पहचान करता है। दूसरा, इंटरनेट पर सूचना या सर्वर तक पहुँचने के लिए किसी व्यक्ति की पहचान के प्रमाण के रूप में जो है प्रयुक्त होता है। तीसरा, इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने की एक इलेक्ट्रॉनिक पद्धति है और सुनिश्चित करता है कि मूल अंश अपरिवर्तित है। तो इनमें से जो सत्य कथन है वो कौन सा है? इनमें से अगर बात करें तो तीसरा जो स्टेटमेंट दिया गया है कि इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने की एक इलेक्ट्रॉनिक पद्धति है और सुनिश्चित करता है कि मूल अंश अपरिवर्तित है, यानी इसमें तीसरा, केवल तीसरा सी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही ऑप्शन है। डिजिटल हस्ताक्षर इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करने की एक इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है जो कि संदेश प्रेषक या दस्तावेज के हस्ताक्षरकर्ता की पहचान प्रमाणित करने के साथ संदेश या दस्तावेज के मूल अंश का अपरिवर्तित होना सुनिश्चित करती है। इस प्रकार तीसरा जो कथन है सही है। पहला, दूसरा डिजिटल हस्ताक्षर के बजाय डिजिटल हस्ताक्षर प्रमाण पत्र से संदर्भित है। ऐसा कंप्यूटर आधारित रिकॉर्ड या इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख को या अभिलेख जो उसे जारी करने वाले प्रमाणन अधिकारी की पहचान सुनिश्चित करता है, डिजिटल हस्ताक्षर प्रमाण पत्र कहलाता है। यह इंटरनेट पर सूचनाओं या सेवाओं तक पहुँचने के लिए या किसी निश्चित दस्तावेज पर डिजिटल हस्ताक्षर करने के लिए व्यक्ति की पहचान के प्रमाण के रूप में इलेक्ट्रॉनिक रूप से इसे प्रस्तुत किया जाता है। प्रश्न संख्या दो सौ सैंतीस है, आईटी अधिनियम 2000 में महत्वपूर्ण अवधारणा को पेश किया गया है। आईटी अधिनियम 2000 में महत्वपूर्ण अवधारणाओं को जो पेश किया गया है वो कौन सा है? इसमें है इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, ठीक है, डिजिटल हस्ताक्षर प्रमाणित करने वाला प्राधिकरण, यानी उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन याद रखिएगा। आईटी अधिनियम, आईटी एक्ट 2000 में साइबर अपराध और ई कॉमर्स से संबंधित मामलों के लिए भारत में प्राथमिक कानून है। यह अधिनियम इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स और इलेक्ट्रॉनिक लेन देन को कानूनी मंजूरी देने, ई गवर्नेंस को सक्षम बनाने तथा साइबर साइबर अपराध को रोकने के लिए बनाया गया था। इस अधिनियम के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड और डिजिटल हस्ताक्षर को मान्यता देने के माध्यम से ई शासन को एक कानूनी फ्रेमवर्क जो है उपलब्ध कराया गया। इस अधिनियम के माध्यम से डिजिटल हस्ताक्षर को जारी करने की प्रक्रिया को विनियमित करने के लिए प्रमाणित करने वाले प्राधिकरण के एक नियंत्रक यानी कंट्रोलर के गठन का निर्देश दिया गया।
दो सौ अड़तीस है, डिजिटल भुगतान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भीम ऐप उपयोग करने वाले के लिए यह ऐप जो है यूपीआई सक्षम बैंक खाते से किसी को धन का हस्तांतरण करना संभव बनाता है। क्या यह सही है? बिल्कुल सही है। दूसरा, जहां एक चीप पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के चार घटक होते हैं, भीम ऐप में प्रमाणीकरण के सिर्फ दो घटक होते हैं, तो दूसरा कथन सही नहीं है। यानी पहला, केवल पहला स्टेटमेंट सत्य है। अगर बात करें तो जो भीम है, भीम यानी भारत इंटरफेस फॉर मनी, इसका पूरा नाम है भीम का, यह एक यूपीआई आधारित भुगतान इंटरफेस है जो एक पहचान से या एक पहचान जैसे मोबाइल नंबर या नाम के प्रयोग, प्रयोग के द्वारा रियल टाइम में धन का जो है ट्रांसफर संभव बनाता है। भीम ऐप में प्रमाणीकरण या सत्यापन के तीन स्तर हैं। पहला स्तर अगर बात करें, याद रखिएगा, पहला स्तर डिवाइस आईडी तथा मोबाइल नंबर है। दूसरा स्तर वह बैंक अकाउंट है जिसे प्रयोक्ता भीम ऐप से लिंक करता है, जबकि अंतिम स्तर के रूप में यूपीआई पिन है जो किसी लेन देन को पूरा करने के लिए आवश्यक है। इसके विपरीत चीप पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के केवल दो घटक हैं। दो सौ उनचालीस है, निम्नलिखित में से कौन से भारत सरकार के डिजिटल इंडिया योजना का उद्देश्य है? डिजिटल इंडिया योजना का जो उद्देश्य है भारत सरकार का, इनमें से कौन सा है? तो देखिए, अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन से भारत सरकार के डिजिटल इंडिया योजना का उद्देश्य है, वो है आपका, बताइए, तीन ऑप्शन है, तीन स्टेटमेंट है और चार ऑप्शन है, तो स्टेटमेंट को एक बार एनालिसिस करके बताइए इसका सही जवाब क्या है। देखिए, इसमें जो तीसरा स्टेटमेंट दिया गया कि हमारे अनेक गांवों को इंटरनेट से जोड़ना या हमारे बहुत से विद्यालयों, सार्वजनिक स्थलों और प्रमुख पर्यटक केंद्रों को वाईफाई लाना, केंद्रों में क्या लाना, वाईफाई लाना, यानी इसमें केवल तीसरा जो है आपका सही है, बी ऑप्शन। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम के विभिन्न स्तंभों में ब्रॉडबैंड हाईवेज भी शामिल है। इस स्तंभ के तहत ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में सभी के लिए ब्रॉडबैंड की उपलब्धता जो है सुनिश्चित की जानी है। स्कूलों, सार्वजनिक स्थलों आदि में निःशुल्क वाईफाई उपलब्ध कराया जाना प्रस्तावित है। दो सौ चालीस है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, निम्नलिखित में से कौन जो है ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म पर बनाए गए हैं? ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म पर बनाए गए हैं, निम्नलिखित पर विचार करके बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। देखिए, अगर बात करें तो इसमें जो सही जवाब हो जाएगा, अगर ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जो बनाए गए हैं आरोग्य सेतु, कोविन, डिजिलॉकर और दीक्षा, यानी डी ऑप्शन, चारों इसका सही जवाब हो जाएगा। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है।
आरोग्य सेतु भारत की कोविड नाइन्टीन संपर्क अनुरेखण एवं स्व आकलन डिजिटल सेवा है, जिसे नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर एनआईसी के द्वारा विकसित किया गया है। देखिए, कोविड यानी Covid vaccine intelligence network Covid 19 टीकाकरण पंजीकरण के लिए भारत सरकार का एक वेब पोर्टल है। डिजी लॉकर भारत सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई गई एक डिजिटल ऑनलाइन सेवा है। इसके तहत प्रत्येक आधार कार्ड धारक को क्लाउड में एक खाता उपलब्ध कराया जाता है, जिससे वे डिजिटल डिजिटल प्रारूप में अपनी असली दस्तावेजों या प्रमाण पत्रों तथा ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण, अकादमिक मार्कशीट तक जो है पहुँच प्राप्त कर सकते हैं। Diksha digital in infrastructure for knowledge जो है शेयरिंग यानी स्कूल शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय मंच है। डिजी लॉकर, दीक्षा, आरोग्य सेतु, कोविन, ये सभी ओपन सोर्स डिजिटल प्लेटफॉर्म पर बनाए गए हैं। 241 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि इनमें से कौन सा कथन सही है। कौन सा कथन सही है आपको बताना है। तो देखिए, अगर बात करें तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा, पहला है कि आधार कार्ड का प्रयोग नागरिकता या अधिवास के प्रमाण पत्र प्रमाण पत्र के रूप में जो है किया जा सकता है। क्या यह सही है? नहीं। एक बार जारी करने के बाद इसे निर्गत करने वाला प्राधिकरण आधार संख्या को निष्क्रिय या लुप्त नहीं कर सकता। यानी पहला और तीसरा में जो सही है इनमें से कोई सही नहीं है, ना तो पहला ना तो दूसरा। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आधार संख्या भारतीय विशेष पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई के द्वारा बारह अंकों की एक अद्वितीय संख्या जो भारत के निवासियों को पहचान प्रदान करती है। इसके तहत आधार पहचान पत्र या संख्या प्राप्त करने के लिए भारतीय निवासियों को अपनी जनांकिकी एवं बायोमेट्रिक सूचनाएँ प्रदान करनी होती है। आधार अधिनियम 2016 के धारा 9 के अनुसार आधार केवल पहचान पत्र है, इसके आधार पर किसी नागरिकता या अधिवास का दावा नहीं किया जा सकता। आधार अधिनियम 2016 के तेईस जी के अनुसार आधार संख्या को निगमों के तहत निष्क्रिय या लुप्त भी किया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नेक्स्ट 242, पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला यानी ओपन एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस उपलब्ध कराता है, इसका क्या अभिप्राय है? पहचान प्लेटफॉर्म आधार खुला यानी ओपन एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस उपलब्ध कराता है, इसका क्या अभिप्राय है? दो अभिप्राय दिया गया, इनमें से कौन सा सही है आपको बताना है। तो देखिए, इसमें पहला है कि इसे किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के साथ एकीकृत किया जा सकता है, बिल्कुल सही। परितारिका यानी आइरिस का प्रयोग करके ऑनलाइन प्रमाणीकरण संभव है, यानी दूसरा पहला दोनों स्टेटमेंट सही है, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। यूआईडीएआई का उद्देश्य भारत में प्रत्येक प्रत्येक निवासियों के लिए जो है एक आधार संख्या जारी करना होता है, ताकि निवासी पोर्टेबल पहचान सक्षम हो, जिसे कभी भी कहीं भी प्रमाणित किया जा सकता है। आधार मंच सेवा जो प्रदाताएँ हैं इनको सुरक्षित और त्वरित इलेक्ट्रॉनिक तरीके से निवासियों की पहचान प्रमाणित करने और अधिक लागत प्रभावी तथा कुशल तरीके से सेवा प्रदान करने में ये मदद करता है।
यूआईडीएआई ने अपनी वेबसाइट पर आधारित प्रमाणीकरण, आधार प्रमाणीकरण आवेदन प्रोग्रामिंग इंटरफेस विनिर्देश जो है प्रकाशित किया है, विनिर्देश प्रकाशित किया जिससे एपीआई डाटा प्रारूप प्रोटोकॉल और सुरक्षा निर्देशों सहित वितरण शामिल, विवरण शामिल है, मतलब कि व्याख्याएं शामिल है। C application programming interface command function protocol और ऑब्जेक्ट्स का एक सेट होता है जिसका उपयोग किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के साथ एकीकृत करने में किया जा सकता है और इसके माध्यम से परितारिका यानी आइरिस का प्रयोग करके ऑनलाइन प्रमाणीकरण संभव है। 243 ब्लॉकचेन तकनीक के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, आप बताइए कि इसके संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। ब्लॉकचेन तकनीक, तीन कथन है, तीनों कथन को एक बार आप एनालिसिस करके बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। ब्लॉकचेन काफी न्यूज में था तो इसके बारे में आपको पता ही होगा। ब्लॉकचेन के संदर्भ में अगर बात करें तो यह एक सार्वजनिक खाता है जिसका हर कोई निरीक्षण कर सकता है, परंतु जिसे कोई जिसे कोई भी एक उपभोक्ता नियंत्रित नहीं करता। यानी इसमें जो पहला है बिल्कुल क्या है, सही है। दूसरा है ब्लॉकचेन की जो संरचना और डिजाइन है ऐसा है कि इसका समूचा डेटा केवल क्रिप्टो करेंसी के विषय में है, तो दूसरा सही नहीं है। तीसरा, ब्लॉकचेन के आधारभूत वैशिष्ट्यों पर आधारित अनुप्रयोगों को बिना किसी व्यक्ति की अनुमति के विकसित किया जा सकता है। पहला और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, डी ऑप्शन राइट ऑप्शन। इसके बारे में अगर बात करें तो ब्लॉकचेन एक ऐसी तकनीक है जिससे बिटकॉइन तथा अन्य क्रिप्टो करेंसी का संचालन होता है। यदि सरल शब्दों में कहा जाए तो यह एक डिजिटल सार्वजनिक बही खाता है, अकाउंट है, जिसमें प्रत्येक लेन देन का रिकॉर्ड दर्ज किया जाता है। यह तकनीक तीन अलग अलग तकनीकों का समायोजन है, जिसमें पर्सनल की यानी निजी कुंजी की क्रिप्टोग्राफी या जानकारी को गुप्त रखना और प्रोटोकॉल पर नियंत्रण रखना शामिल है। ब्लॉकचेन के आधारभूत वैशिष्ट्यों पर आधारित अनुप्रयोगों को बिना किसी व्यक्ति की अनुमति के जो है विकसित किया जा सकता है। ब्लॉकचेन तकनीक में स्वामित्व को स्वामित्व को वेरीफाई या सत्यापित और हस्तांतरित करने के लिए जो है किसी मध्यवर्ती जैसे बैंक या सरकार की जो है आवश्यकता नहीं होती, इसलिए दूसरा असत्य है। 244 वेब 3.0 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वेब 3.0 के संदर्भ में तीन कथन है, तीनों कथन को पढ़िए, एनालिसिस कीजिए, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। वेब 3.0 के संदर्भ में अगर बात करें तो पहला कथन है कि वेब 3.0 प्रौद्योगिकी से व्यक्ति अपने स्वयं के आंकड़ों पर नियंत्रण कर सकते हैं। दूसरा, वेब 3.0 संसार में ब्लॉकचेन आधारित सामाजिक नेटवर्क हो सकते हैं। तीसरा, वेब 3.0 किसी निगम के द्वारा परिचालित होने की बजाय प्रयोक्ताओं के द्वारा सामूहिक रूप से परिचालित किया जाता है।
तीसरा, दूसरा और पहला, ये तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, D option correct option. Web 3.0 web प्रौद्योगिकियों के विकास के तीसरी पीढ़ी है। वेब प्रौद्योगिकियों के विकास की ये थर्ड जनरेशन है। वेब को वर्ल्ड वाइड वेब, याद रखिएगा, जो वेब है वर्ल्ड वाइड वेब के नाम से भी जाना जाता है। वेब के प्रथम संस्करण वेब 1.0 को प्राय स्टैटिक वेब के नाम से जाना जाता है। वेब 1.0 का निर्माण रीड ओनली वेब पेजों से किया गया था और इसके इसमें संवादात्मक, अगर बात करें तो संवादात्मक विशेषताओं की कमी थी, इंटरैक्टिव फीचर की जो है फीचर्स की जो है कमी थी, जबकि वेब 2.0 को डायनेमिक वेब के रूप में जाना जाता है। 1.0 और वेब 2.0 के बीच एक महत्वपूर्ण अंतर सूचना के जो महत्वपूर्ण है वो अंतर सूचना के दो तरफ प्रवाह, two way flow of information पर आ, मतलब कि ये कार्य करता है। वेब 2.0 में प्रयोक्ताओं ने वेबसाइटों के साथ संवाद करना प्रारंभ कर दिया, साथ ही वे सूचनाओं को साझा करने और स्वयं की विषय वस्तु को जो है सृजित करने में सक्षम हो गए, जबकि वेब 3.0 में विकेंद्रीकृत अनुप्रयोगों तथा ब्लॉकचेन आधारित प्रौद्योगिकियों के व्यापार प्रयोग पर जोर दिया गया। वेब 3.0 के अंतर्गत केंद्रीकृत कंपनियों के बगैर एक विश्व के परिकल्पना की गई, जहां लोगों के डाटा का नियंत्रण स्वयं उनके हाथों में होगा। वेब 3.0 के संदर्भ में विकेंद्रीकरण का अर्थ है कि वेब पर कुछ भी प्रकाशित करने के लिए किसी केंद्रीय प्राधिकरण से किसी अनुमति की आवश्यकता नहीं होती। इसका परिचालन सामूहिक रूप से प्रयोक्ताओं के द्वारा संभव है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नेक्स्ट है 245, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, बताइए इनमें से कौन सा सही सुमेलित है। तो देखिए इसमें जो है जो सही सुमेलित है ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी, डिजिटल या क्रिप्टो मुद्रा, इसका जो संबंध है बिल्कुल ऑप्शन बी में दिया गया है, तो दूसरा केवल सही है, ठीक है। वेब सेकंड प्रयोग, वेब जो सेकंड प्रयोग है कण भौतिकी का एक प्रयोग है जिसे बी मेसान के गुणों के अध्ययन के लिए डिजाइन किया गया है। यह प्रयोग वर्तमान में जापान में संचालित किया जा रहा है। पहला युग्म जो है सुमेलित नहीं है। ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी क्रिप्टो करेंसी से संबंधित है, दूसरा सही है। और क्रिस्पर, जो क्रिस्पर केस नाइन है, जीनोम एडिटिंग तकनीक है जो ऐसी पूर्व तकनीकी की तुलना में तीव्र, सस्ती और सटीक है। 246 है, ब्लोफिश एक प्रकार का है, क्या है? ब्लोफिश क्या है? ब्लोफिश सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिथम है। ये ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। ब्लोफिश एक सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिथम है जिसे उन्नीस सौ तिरानवे में ब्रूस एस नियर ने सृजित किया था, बनाया था। सममित एन्क्रिप्शन में डाटा को एन्क्रिप्ट एवं डिक्रिप्ट करने के लिए एकल संक्रिप्शन कुंजी का प्रयोग होता है। दो सौ सैंतालीस, कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता? कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता? तो इसका सही जवाब है अंडरस्टैंडिंग, सी ऑप्शन।
अगर बात करें तो कंप्यूटर उपयोगकर्ता के द्वारा दिए गए कार्यों को उपलब्ध तथ्यों के आधार पर निर्देशानुसार विश्लेषण करके अपेक्षित जानकारी उपलब्ध कराता है। पूरी प्रक्रिया एक चरणबद्ध तरीके से संपन्न होती है, इनपुटिंग होती है, प्रोसेसिंग होती है, कंप्यूटिंग, इसके बाद आउटपुट तैयार होता है, मतलब मिलता है। पहले इंफॉर्मेशन को डाला जाता है, प्रोसेस किया जाता है, कंप्यूटिंग की जाती है, फिर हमको आउटपुट प्राप्त होता है। कंप्यूटर के कार्यों में अंडरस्टैंडिंग शामिल नहीं है। 248 से निम्न में से कौन एक कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियाँ प्रदर्शित करता है? निम्न में से कौन, आप बताइए, एक कंप्यूटर आंकड़ों की जो त्रुटियाँ एरर है इसको प्रदर्शित करता है? तो सही जवाब है जो कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियों को या एरर्स को प्रदर्शित करता है वो है bug. Bug, C option. Software bug किसी कंप्यूटर प्रोग्राम या प्रणाली की ऐसी त्रुटि, दोष, गलती या खोट को वर्णित करने के लिए प्रयोग किए जाने वाला एक आम शब्द है जो गलत और अप्रत्याशित परिणाम देती है। ज्यादातर बग लोगों के द्वारा किसी प्रोग्राम के स्रोत कोड या इसके डिजाइन में की गई गलतियों और त्रुटियों के वजह से उत्पन्न होते हैं। 249 इनमें से कौन सा उद्योग चुंबकीय स्याही गुण पहचान का प्राथमिक प्रयोग करता है? एमआईसीआर का। इनमें से कौन सा उद्योग चुंबकीय स्याही गुण पहचान का प्राथमिक प्रयोग करता है? तो सही जवाब है बैंक, ऑप्शन ए। याद रखिएगा, चुंबकीय स्याही गुण पहचान यानी मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन तकनीक का प्रयोग बैंकिंग उद्योग में चेकों की कंप्यूटर के माध्यम से प्रोसेसिंग के लिए किया जाता है। 250 है, ओएमआर का मतलब क्या है? ओएमआर सीट का मतलब आपको पता ही होगा। तो ओएमआर, देखिए आप लोग एग्जाम देते हैं, जो ओएमआर सेट दिया जाता है उसका पूरा नाम क्या है? तो ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन और ऑप्टिकल मार्क रीडिंग, ये दोनों मतलब कि अगर जहां भी आपको मिले दोनों में से कोई एक आपका सही होगा। ठीक है, दोनों सही है। ऑप्शन को देखिए और सही कीजिए कि कौन सा इसमें ऑप्शन दिया गया है एनालिसिस करके। तो एम ओ एम आर का मतलब होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर या ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन। तो ऑप्शन ए में जो दिया गया सही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नेक्स्ट है 251, इनमें से कौन सा वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षा में उत्तर पत्र को जांच के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो आपको मालूम है सही जवाब है O M R sheet. 252 है, आईआरसी का क्या मतलब है? आईआरसी, आईआरसी का मतलब है इंटरनेट रिले चैट। याद रखिएगा, इंटरनेट रिले चैट यानी B option. IRC internet relay chat एक पाठ्य पाठ्य आधारित चैट प्रणाली है, कन्वर्सेशन की एक युक्ति है जो दुनिया भर के करोड़ों लोगों को वास्तविक समय में बातचीत करने की सुविधा देती है। यह वास्तविक समय पर इंटरनेट पाठ्य संदेश यानी चैट या सिंक्रोनस कॉन्फ्रेंसिंग का एक रूप है।
दो सौ तिरपन है, टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त है? जी का मतलब क्या होता है? बहुत बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है। जी का मतलब होता है two G, three G, four G, five G. G का मतलब होता है जनरेशन। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, याद रखिएगा। टू जी एक दूसरी पीढ़ी की बेतार टेलीफोन प्रौद्योगिकी है, जिस शब्द जनरेशन यानी पीढ़ी के लिए प्रयुक्त है। दो सौ चौवन है, सी ए डी का क्या मतलब है? सी ए डी बताइए। कैड, कैड का मतलब क्या होता है? Computer aided design, computer aided design. CAD यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइन। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी के प्रयोग के द्वारा डिजाइन और डिजाइन प्रलेखन का कार्य ये संपादित करता है। तो computer aided design, B option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 255 है, जी I F का क्या मतलब है? जी I F या गिफ जिसे कहते हैं, गिफ आप मैसेज के दौरान इसका प्रयोग भी करते हैं। गिफ का मतलब होता है graphic interchange format, graphic interchange format, इसका छवि प्रारूप या इमेज फॉर्मेट के रूप में जो है प्रयोग किया जाता है। तो C option graphic interchange format जो है सही जवाब है। दो सौ छप्पन, थ्री डी मुद्रण का निम्नलिखित में से किसमें प्रयोग होता है? थ्री डी मुद्रण का निम्नलिखित में से किसमें प्रयोग होता है? इसका सही जवाब क्या होगा? तो देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा मिष्ठान के चीजें बनाने में, मिष्ठान के चीजों को बनाने में, जैव इलेक्ट्रॉनिक कण के निर्माण में, ऑटोमोटिव उद्योग में, पुनर्निर्माणकारी शल्य कर्म में और डेटा संसाधन प्रौद्योगिकी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सभी में, यानी डी ऑप्शन, एक दो तीन चार पांच। एक डिजिटल फाइल से त्रिविमीय ठोस वस्तुओं के निर्माण की प्रक्रिया ही थ्री डी प्रिंटिंग है। चॉकलेट, कैंडी इत्यादि के निर्माण में थ्री डी प्रिंटिंग का प्रयोग किया जा सकता है। प्रिंसटन विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने थ्री डी प्रिंटिंग के प्रयोग के द्वारा बा, बायोनिक कान का निर्माण किया है, इसलिए कथन दो जो है सत्य है। कारों के पुर्जे इत्यादि के निर्माण में थ्री डी प्रिंटिंग का प्रयोग सामान्य, सामान्य है। चेहरे की पुनर्निर्माणकारी शल्यक्रिया में जो है थ्री डी प्रिंटिंग का प्रयोग किया जा चुका है। कंप्यूटर के पुर्जों के निर्माण में भी थ्री डी, थ्री डी प्रिंटिंग का प्रयोग किया जाता है। ये पुर्जे डाटा प्रोसेसिंग में प्रयोग किए जाते हैं। दो सौ सत्तावन है, शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को क्या कहा जाता है? शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है ई गवर्नेंस कहा जाता है। डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अगर इसके बारे में बात करें तो शासन व्यवस्था की प्रक्रिया, शासन व्यवस्था की प्रक्रिया को संगणक के माध्यम से इंटरनेट के द्वारा आम जनता तक पहुंचाना ई गवर्नेंस कहलाता है। ई प्रशासन की मदद से सेवाओं को तेजी से प्रदान किया जा सकता है, उनकी उत्पादकता एवं प्रभावशीलता को बढ़ाया जा सकता है तथा उन्हें नागरिक केंद्रित बनाया जा सकता है।
258 है, कंप्यूटर अपनी शक्ति प्राप्त करता है किससे? कंप्यूटर अपनी शक्ति, पावर को किससे प्राप्त करता है? तो अपनी गति से, शुद्धता से, स्मृति से, यानी उपरोक्त सभी से, डी ऑप्शन। कंप्यूटर बहुत तेजी से गति, बहुत तेज गति से गणनाएँ करता है। माइक्रो कंप्यूटर मिलियन गणनाएँ प्रति सेकंड कार्यान्वित कर सकता है। कंप्यूटर बहुत ही शुद्ध गणनाएँ करने वाली मशीन है। यह जटिल से जटिल गणनाएँ बिना किसी त्रुटि के करता है। कंप्यूटर की अपनी मुख्य तथा सहायक मेमोरी होती है जो कि कंप्यूटर के आंकड़ों को संचित करने में सहायता करती है। 259 है, मल्टीमीडिया में जो सम्मिलित हो सकता है वो क्या है? मल्टीमीडिया में सम्मिलित हो सकता है ग्राफिक्स, एनिमेशन, वीडियो, म्यूजिक और आवाज, बी ऑप्शन। देखिए मल्टीमीडिया अंग्रेजी के मल्टी और मीडिया शब्दों से मिलकर बना है। मल्टी का मतलब होता है बहु या विविध और मीडिया का मतलब होता है माध्यम। मल्टीमीडिया एक ऐसा माध्यम है, एक ऐसा जरिया है जिसके द्वारा विभिन्न प्रकार के जानकारियों को विभिन्न प्रकार के माध्यमों जैसे text, audio, graphics, animation, video आदि का संयोजन करके दर्शकों या श्रोताओं तक पहुंचाया जाता है। 260 है, कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के प्रयोग का तरीका क्या कहलाता है? कंप्यूटर में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के प्रयोग का तरीका जो कहलाता है वो क्या कहलाता है, आप बताइए। तो इसका सही जवाब है मल्टीमीडिया कहलाता है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ध्यान में रखिएगा। किसी सूचना की प्रस्तुति में एक साथ एक से अधिक माध्यमों का प्रयोग मल्टीमीडिया कहलाता है। 261 है, किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के एक ही समय पर एक से अधिक उपयोग की जो क्षमता है इसको क्या कहते हैं? किसी ऑपरेटिंग सिस्टम के एक ही समय पर एक से अधिक उपयोग की क्षमता को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो देखिए अगर बात करें तो इसका सही जवाब हो जाएगा मल्टीटास्किंग कहते हैं, डी ऑप्शन याद रखिएगा। मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम को मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहा जाता है। यह ऑपरेटिंग सिस्टम दो या दो से अधिक कार्यक्रमों, प्रोग्राम्स और प्रोसेस को प्राथमिक मेमोरी में एक साथ रखकर प्रोसेस कर सकता है। 262 है, यदि कोई सूचना टेलीफोन के द्वारा डायल करके अन्यत्र टेलीविजन स्क्रीन पर देखी पढ़ी जा सके तो उसे क्या कहते हैं? कोई सूचना टेलीफोन के द्वारा डायल करके अन्यत्र टेलीविजन स्क्रीन पर या उसे जो है टेली, टेलीविजन स्क्रीन पर देखी या पढ़ी जा सके तो उसे कहते हैं क्या? याद रखिए उसे कहते हैं telefax. Telefax, B option. Telefax के सहायता से ग्राफिक तथा टेक्स्ट सूचनाओं का एक स्थान से दूसरे स्थान तक टेलीफोन लाइन के द्वारा आदान प्रदान होता है। फैक्स का आविष्कार स्कॉटलैंड के वैज्ञानिक अलेक्जेंडर बेन ने 1842 ईस्वी में किया था। याद रखिए किसने? अलेक्जेंडर बेन। 263 है, वीडियो मेल से हम क्या भेज सकते हैं? वीडियो मेल से हम क्या भेज सकते हैं बताइए।
तो वीडियो मेल से ग्राफिक्स, वीडियो क्लिप्स और वीडियो मैसेज ये सभी भेज सकते हैं, डी ऑप्शन। मीडिया, देखिए वीडियो मेल जो है एक प्रकार की सन, संदेशन संदेशन प्रणाली है जिसमें से एक वेब कैमरे के द्वारा वीडियो मैसेज को रिकॉर्ड करके एक ईमेल के तरह भेजा जा सकता है। ग्राफिक्स और वीडियो क्लिप्स वीडियो मैसेज के ही प्रकार हैं। 264 है, इंटरनेट की उस सेवा को जो ऑडियो एवं वीडियो वार्तालाप प्रदान करती है क्या कहते हैं? इंटरनेट की उस सेवा को जो ऑडियो और वीडियो वार्तालाप या कन्वर्सेशन जो प्रदान करती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग याद रखिएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो होता है, आ, ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एक मॉडर्न संचार तकनीक है जिसके माध्यम से दो या इससे अधिक स्थानों से एक साथ वीडियो ऑडियो के माध्यम से कई लोग जुड़ सकते हैं। इसका प्रयोग खासकर किसी बैठक या सम्मेलन के लिए तब किया जाता है जब कई लोग अलग-अलग स्थानों पर बैठे हों। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में वीडियो कैमरे या web cam, computer monitor, television या प्रोजेक्टर, माइक्रोफोन, लाउड स्पीकर और इंटरनेट की आवश्यकता होती है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है बताइए। तो अगर बात करें तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दूरसंचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल का परिचालन करना, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। दो या दो से अधिक स्थानों पर स्थित व्यक्तियों के बीच दूरसंचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से एक ही समय पर वीडियो और ऑडियो प्रसारण के द्वारा संचार संभव कराना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कहलाता है। दो सौ छाछठ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस अनिवार्य है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस अनिवार्य है? तो इसका सही जवाब है वेब कैम। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग संचार की एक तकनीक है जिसके माध्यम से दो या दो से अधिक स्थानों से जो है एक साथ ऑडियो वीडियो के माध्यम से कई लोग जुड़ सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए वीडियो कैमरा या web cam, computer monitor, microphone, loud speaker और इंटरनेट सेवा की जो है जरूरत होती है। 267 निम्नलिखित में से कौन सी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए एक आवश्यक घटक नहीं है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए कौन सा एक आवश्यक घटक नहीं है, डिवाइस नहीं है, वो क्या है आप बताइए। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका अगर बात करें तो सही जवाब है टेलीफोन, सी ऑप्शन। टेलीफोन जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए टेलीफोन की जरूरत नहीं पड़ती है। दिए गए विकल्प में टेलीफोन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम के लिए एक आवश्यक घटक नहीं है। इसके अलावा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कोडेक यूनिट की भी आवश्यकता होती है। 268 है, ईमेल का विस्तृत रूप है। ईमेल का विस्तृत रूप है क्या है? Electronic mail, B option.
269 है, ईमेल पते के दो भाग कौन कौन से होते हैं? ईमेल पते के दो भाग कौन कौन से होते हैं? तो इसमें जो दो भाग होते हैं, प्रयोगकर्ता का नाम और डोनेम, डोनेम का नाम, यानी डी ऑप्शन। ईमेल पते में प्रयोक्ता का नाम व डोमेन का नाम शामिल होते हैं। 270 ईमेल पता मार्क डॉट इस तरह से जो है इसका, इसमें से mark dot S T T O L at the rate I T desk dot info का डोमेन नाम क्या है? इसमें आपको डोमेन को पहचानना है। देखिए अगर बात करें तो इसमें जो डोनेम है, डोमेन, इनमें से कौन सा डोमेन है तो याद रखिएगा I T desk dot info जो है एक ये डोमेन है, ठीक है, कौन सा, ये वाला एट the rate के बाद। देखिए ईमेल पता, ईमेल पता में एट the rate के बाई ओर यूजर का नाम और एट the rate के दाईं ओर डोमेन नाम होता है, यानी ईमेल पता में mark, mark dot stall user का नाम और I T desk dot info जो है ये डोमेन का नाम है। डोमेन नाम में पहला भाग जो है जैसे सेकंड लेवल डोमेन और अंतिम भाग टॉप लेवल डोमेन होता है। 271 है, निम्नलिखित में से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदाता है? निःशुल्क ईमेल सेवा जो देता है वो कौन सा है? तो हॉटमेल है, रेडिफ मेल है और याहू है, यानी ये सभी जो है मुफ्त में ईमेल सेवा सुविधाएं प्रदान करते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 272 है, किस प्रकार की डिजिटल फाइलें ईमेल में संबंध हो सकती है? किस प्रकार की डिजिटल फाइलें ईमेल में संबंध हो सकती है? तो संगीत, डॉक्यूमेंट्स और फोटो, उपरोक्त सभी। संगीत, डॉक्यूमेंट, फोटो, टेक्स्ट, वीडियो, ये सभी डिजिटल फाइलें ईमेल से संबंध हो सकती हैं। ईमेल के द्वारा इनको प्रसारित किया जा सकता है। दो सौ तिहत्तर निम्नलिखित में से किस प्रकार की फाइलों को ईमेल अटैचमेंट के द्वारा भेजा जा सकता है? तो बताइए किस प्रकार के फाइल को ईमेल में अटैच करके दूसरे को सेंड कर सकते हैं? तो देखिए टेक्स्ट फाइल, ऑडियो, वीडियो, यानी उपरोक्त सभी फाइलें जो है ईमेल में अटैच करके भेजा जा सकता है। दो सौ चौहत्तर डाटा एक वचन क्या है? डाटा का एक वचन क्या है? डाटा का एक वचन है डेटम, ऑप्शन ए। और 275 है ब्लॉग शब्द दो शब्दों का संयोजन है, किस किस का? ब्लॉग जो शब्द है, जो वर्ड है, आ, जो लोग ब्लॉग करते हैं, ब्लॉगिंग करते हैं, उनमें आ, जो ब्लॉग शब्द है ये दो शब्दों का संयोजन है, किस किस का? तो वेब और लॉग का, ऑप्शन ए बिल्कुल। तो ये ब्लॉग यानी वेब और लॉग का ये जो है संयोजन है, ऑप्शन ए। ब्लॉग एक प्रकार की व्यक्तिगत वेबसाइट होती है जिन्हें डायरी की तरह लिखा जाता है। हर ब्लॉग में कुछ लेख, फोटो और कुछ बाहरी कड़ियां हो सकती हैं। ब्लॉग लिखने वाले को ब्लॉगर और इस कार्य को ब्लॉगिंग कहा जाता है। ब्लॉग दो शब्दों से मिलकर बना है, वेब और लॉग, याद रखिएगा।
दो सौ छिहत्तर है, कमांड्स को ले जाने की जो प्रक्रिया है क्या है? कमांड्स को ले जाने की प्रक्रिया को एग्जीक्यूटिंग कहते हैं, एग्जीक्यूटिंग। सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कंप्यूटर का वह अहम भाग होता है जहां पर कंप्यूटर प्राप्त सूचनाओं का विश्लेषण करता है। सीपीयू की संपूर्ण कार्यप्रणाली को चार भागों में बांटा गया है। पहला फेच, डिकोड, एग्जीक्यूट और राइट बैक या स्टोर। मेमोरी से सूचनाओं और निर्देशों को प्राप्त करना फेचिंग कहलाता है। सूचनाओं को उन आदेशों में परिवर्तित किया जाता है जिन्हें कंप्यूटर समझ सके, यह प्रक्रिया डिकोडिंग कहलाती है और आदेशों को कार्यान्वित करने की प्रक्रिया एग्जीक्यूटिंग कहलाती है। दो सौ सतहत्तर मेनू में किसकी सूची होती है? मेनू में किसकी सूची होती है? तो याद रखिएगा मेनू में कमांड की सूची होती है, डी ऑप्शन। और 278 है, यहां पे आपको बताना है डॉट डॉट की जगह पर क्या भरा जाए कि अपने ब्राउजर में सहेज कर किसी पसंदीदा वेबसाइट को जल्दी से एक्सेस करने की एक तरीका है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बुक मार्क यानी बी ऑप्शन। इंटरनेट ब्राउजर के संदर्भ में बुक मार्क किसी वेब पेज के पते को सहेजने की एक विधि है। किसी वेब पेज को बुक मार्क करने के बाद उसे शीघ्रता से जो है बार बार खोला जा सकता है। 279 है, वर्चुअल मेमोरी का आकार किस पर निर्भर करता है? वर्चुअल मेमोरी का आकार निर्भर करता है किस पर करता है बताइए, इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है याद रखिएगा डिस्क, डिस्क स्पेस पर। डिस्क स्पेस सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। देखिए इसके बारे में अगर बात करें तो किसी भी निर्देश, सूचना या परिणाम को संचित करके रखना ही स्मृति कहलाता है। कंप्यूटर के सीपीयू में होने वाली समस्त क्रिया सर्वप्रथम स्मृति में जाती है। आधुनिक ऑपरेटिंग सिस्टम में हार्ड डिस्क तथा रैम मेमोरी के मध्य सूचना का आदान प्रदान वर्चुअल मेमोरी के माध्यम से बहुत तेजी से होता है। वर्चुअल मेमोरी का आकार हार्ड डिस्क में वर्चुअल मेमोरी के लिए आवंटित जगह पर निर्भर करता है। 280 है, आईसीटी का क्या मतलब है? आईसीटी, आईसीटी का क्या मतलब है? तो इसका सही जवाब है आईसीटी का जो मतलब है information and communication technology, B option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आईसीटी का तात्पर्य है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से। ठीक है, आईसीटी में सूचना प्रौद्योगिकी के साथ साथ दूरभाष संचार, प्रसारण मीडिया और सभी प्रकार के ऑडियो वीडियो प्रक्रमण एवं प्रेषण शामिल होता है। सिम का पूरा स्वरूप क्या है? सिम का पूरा स्वरूप बताइए। सिम का पूरा नाम है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, याद रखिएगा सिम का जो पूरा नाम है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, ठीक है, यानी इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सिम शब्द सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल का लघु रूप है। यह एक एकीकृत परिपथ है जिसमें मोबाइल फोन या कंप्यूटरों पर मोबाइल टेलीफोनी के लिए आवश्यक सर्विस सब्सक्राइबर की स्टोर रहती है।
S M S S M S S M S का क्या मतलब होता है? एसएमएस का मतलब बताइए, सही जवाब क्या है? तो एसएमएस का मतलब होता है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस, यानी बी ऑप्शन। ठीक है, अगर बात करें तो एसएमएस का अर्थ होता है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस। इसका प्रयोग मोबाइल फोन से संदेशों को आदान प्रदान करने के लिए किया जाता है। और इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बचे हुए प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।